आजकल भारतियों का बूलबाला दुनिया भर में है इस बात का अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं कि दुनिया की हर बड़ी कमपनी को भारतिय चला रहे हैं फिर चाहे वो गूगल हो, ट्विटर हो या फिर माइक्रोसॉफ्ट अब इन बड़े नामों के साथ एक और दिगज इंटरनेशनल कमपनी का नाम जुड़ गया है जिसने एक भारतिय को अपना CEO चुन लिया है हम बात कर रहे हैं स्टारबक्स की स्टारबक्स की कहानी भारत से पहले भी थोड़ी सी जुड़ी हुई है तो आज आपको वही बताएंगे पहले कौन हैं वो स्टारबक्स की नए CEO चलिए जानते हैं स्टारबक्स ने भारतिय मूल के लक्षमन नर्सिमन को अपना नया Chief Executive Officer चुना है लक्षमन नर्सिमन एक अक्टूबर 2022 से स्टारबक्स में शामिल हो जाएंगे और 1 अप्रेल 2023 तक स्टारबक्स के इंट्रिम CEO हावर्ड सुलुच के साथ मिलकर काम करेंगे इस समय के बाद लक्षमन अपना CEO रोल अपनाएंगे और कंपनी के बोर्ड में शामिल हो जाएंगे आपको बता दें लक्षमन नर्सिमन को लंदन से सियेटल आना होगा केवल स्टारबक्स में अपने कारेभार को संभालने और काम को शुरू करने के लिए क्योंकि स्टारबक्स सियेटल बेस्ट कंपनी है काम के स्तर पर देखें तो लक्षमन को कई बड़ी कंपनियों में बड़े पत संभालने का नुभव भी रह चुका है जैसे लक्षमन नसीमन लंबे समय तक पेपसिको में ग्लोबल चीफ कमर्शिल आफिसर के तौर पर काम कर चुके हैं इसके लावा सितंबर 2019 में रिकिट को CEO के तौर पर जॉइन किया था उन्होंने और कोरुना महामारी के दौरान उन्होंने कमपनी को काफी अच्छे से गाइड भी किया था जानकारी के नुसार कमपनी में उनको बतौर CEO करीब 10 करोड 37 लाख रुपे सालाना का वेतन मिलेगा अब तक स्टार्बक्स की कमान हावर्ड सुलुज संभाल रहे थे उनके हाथ थी यह कमान सुलुज लंबे समय तक स्टार्बक्स के CEO रहे इन्होंने 1987 में स्टार्बक्स को खरीबने के बाद इसे आगे बढ़ाया पूर CEO केविन जॉनसन के रिटार्मेंट अनौसमेंट करने के बाद से सुलुज मार्च में कमपनी के इंट्रिम CEO बने थे हालकि सुलुज नरसिम्बन के पधभार संभालने के बाद भी कमपनी के बोर्ड में शामिल रहेंगे अब आते हैं स्टार्बक्स और भारत की छोटी सी कहानी की ओर स्टार्बक्स की छोटी सी कहानी पहले से ही भारत से जुड़ी है या हम आपको बोल चुके हैं आप कहेंगे कैसे वो ऐसे कि भारत में स्टार्बक्स को टाटा चलाती है जिहां भारत में Tata और Starbucks 50-50 की पार्टनर्शिप के साथ काम करते हैं Tata Starbucks के भारत में कुल 270 स्टोर्स हैं दोनों के इस जॉइंट विंचर को Tata Starbucks Limited के नाम से जाना जाता है ये तो बात हुई Starbucks और भारत के रिष्टे की और भारती मूल के नए CEO की लेकिन क्या आप जानते हैं दुनिया के टॉप कंपनियों में किन भारतियों का बोल बाला है? नहीं, चलिए हम बता दे दे हैं Twitter के CEO पराग अगरवाल जिनका साराना पैकेज है 7.5 करोड रुपे के आसपास ऐसे ही दूसरा नंबर है Microsoft के CEO सत्ते नडेलागा इनका साराना पैकेज है करीवन 322 करोड रुपे के आसपास ऐसे ही Google के CEO है सुन्दर पिचाई इनका साराना पैकेज है करीवन 2,105 करोड रुपे के आसपास ऐसे ही कई और नाम भी इस लिस्ट में शामिल हैं जैसे IBM के अर्विंद कृष्णा और एडोप के शांतनू नरायन नाम और भी बहुत हैं इस लिस्ट में लेकिन फिलाल इतना ही ये हैं वो लोग जो विदेश में रहकर भारत का नाम उचा कर रहे हैं अब इस लिस्ट में लक्षमन नर्सिमन का नाम भी जुड़ गया है जो पहले भी अपनी सेवाएं विदेशी कंपनियों में दे चुके हैं लेकिन स्टारवक्स के साथ जुड़ कर उन्होंने भारत का नाम उचा कर दिया है कर दो कर दो कर दो कर दो सुड़ बड़क्स के साथ जलिए हैं